पद्मावती देवी, यह पद्मावती देवी की एक सा विशिष्ट साधना है, जिससे एक प्रकार से पूर्ण रूप से हमारे सुख सौभाग्य धन धान्य की वृद्धि होती ही है। पद्मावती देवी जो कि भगवती महालक्ष्मी का तांत्रिक स्वरूप है, जागृत स्वरूप है, और यह देवी जैन धर्म में विशेष पूजनीय है और यह बहुत अधिक हमारे को सुख सौभाग्य धन धान्य की वृद्धि कराती ही है। महालक्ष्मी का स्वरूप होने की वजह से जो भी लाभ हमें महालक्ष्मी साधना में प्राप्त होते हैं वो हमें इस स्वरूप में भी, पद्मावती देवी के स्वरूप में भी प्राप्त हो जाते हैं। क्योंकि यह जागृत स्वरूपा है, तांत्रिक स्वरूपा है, तो बहुत जल्दी इनका प्रभाव हमारे जीवन में देखने को मिलता है। आज जो हम साधना बता रहे हैं आपको, वह भगवती पद्मावती देवी का एक विशिष्ट मंत्र है और इसको त्रिकाल संध्या में हमारे को इनका मंत्र जप करना है। त्रिकाल संध्या मतलब सुबह जो सूर्योदय का समय होता है, या पंचांग से या इंटरनेट से हमें आराम से पता लग सकता है सूर्योदय किस समय में हो रहा है, और दोपहर का 12 बजे का टाइम और शाम का सूर्यास्त का टाइम, <clears throat> यह त्रिकाल संध्या कहलाती है। इन तीनों त्रिकाल संध्या में एक एक माला हम इस मंत्र का जप करें तो हमें भगवती पद्मावती देवी की पूर्ण सिद्धि प्राप्त हो जाती है। और यह क्रिया हम लगातार कर सकते हैं। 40 दिन तो हमें लगातार करनी ही है, उसके बाद हम इसको कंटिन्यू ही रखें, और कभी कभार मिस हो भी गया तो भी कोई दिक्कत वाली बात इसमें ऐसा नहीं है। लेकिन हाँ, 40 दिन हम इसको कंटिन्यू अगर रखते हैं तो यह बहुत ही ज़्यादा सौभाग्य वाली बात है और बहुत ज़्यादा तेजस्विनी और एक तरीके से संपूर्ण रूप से धन धान्य को एक तरीके से आबद्ध कर लेने वाली बात है। <clears throat> और महालक्ष्मी का यह जागृत स्वरूप होने की वजह से हमारे घर में ऐश्वर्य, धन धान्य और भाग्य की वृद्धि होती ही है। तो मैं मंत्र आपको बता रहा हूँ। ओम नमो भगवती पद्मावती सर्वजन मोहिनी सर्व कार्य करनी मम विकट संकट हरनी मम मनोरथ पूर्णी मम चिंता चूर्णी ओम नमो पद्मावती नमः स्वाहा। आप देख रहे होंगे कि यह बहुत ही तेजस्वी और जागृत मंत्र है। ओम नमो भगवती पद्मावती सर्वजन मोहिनी सर्व कार्य करनी मम विकट संकट हरणी मम मनोरथ पूर्णी मम चिंता चूर्णी ओम नमो पद्मावती नमः स्वाहा। यह विशेष जागृत मंत्र है और हम इन नवरात्रों से भी हम इसको स्टार्ट कर सकते हैं, कभी भी हम इसको शुरू कर सकते हैं और अपने जीवन को सौभाग्य से भर सकते हैं। यह इनका मंत्र है। ओम नमो भगवती पद्मावती सर्वजन मोहिनी सर्व कार्य करनी मम विकट संकट हरणी मम मनोरथ पूर्णी मम चिंता चूर्णी ओम नमो पद्मावती नमः स्वाहा। तो इस प्रकार से यह इनका विशिष्ट मंत्र है जो हम जप सकते हैं और अपने जीवन को सुख सौभाग्य से भर सकते हैं।